नमस्कार दोस्तों, अगर आप ऑप्शन ट्रेडिंग करते हैं तो आज के इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि आपको कैसे प्रॉफिट बुक करना चाहिए और हमेशा ही आपको लॉस होता है तो कैसे आप प्रॉफिट कर सकते हैं। देखो, ऑप्शन ट्रेडिंग में अगर आप करते हो ऑप्शन ट्रेडिंग तो सबसे पहले आपके पास एक डायरेक्शन होना चाहिए कि मार्केट में सपोर्ट कहाँ है, रेजिस्टेंस कहाँ है और कहाँ प्रॉफिट बुक करना चाहिए। कहाँ मार्केट मान लीजिए कि इस प्रकार से यहाँ जिसने यहाँ सोचा कि हम यहाँ पर कॉल बाय करेंगे तो देखो मार्केट ने टाइम पास करा। जब तक मार्केट आपको एक क्लियर इंडिकेशन नहीं देता है कि उसको ऊपर जाना है नीचे जाना है, तब तक आप प्रॉफिट और लॉस को बुक मत करो। मार्केट साइडवेज है तो आप थोड़ी देर वेट करो, आपको ज़रूर प्रॉफिट या फिर लॉस देखने को मिलेगा। तो सीधी सी बात ये होती है। अब यहाँ पर आप जो प्रॉफिट देख रहे हो ये हमने बहुत कम कम इसलिए यूज़ करें क्योंकि मार्केट वहाँ पर साइडवेज होने की कोशिश कर रहा था या फिर आ, मतलब कि हमें विश्वास नहीं था कि मार्केट मतलब यहाँ से बढ़ भी सकता है और नीचे भी जा सकता है, इसलिए हमने ये सारा प्रॉफिट जो है जल्दी जल्दी बुक करा। उसके अलावा हमने एक थोड़ा सा बड़ा प्रॉफिट करा था, लगभग हज़ार रुपये के आसपास ये वाला ये कॉल में हमने बुक करा था। ठीक है, यदि हम इसको बुक नहीं करते तो मैं आपको बता दूं हमने इसको सेल कहाँ करा था, एक सौ पंद्रह रुपये। अगर हम नहीं करते तो अभी वो एक सौ छाछठ रुपये का हो जाता। ठीक है, मतलब कि हमारा जो पैसा है मैं आपको बता दूँ एक सौ नौ रुपये पे हमने उसको बाय करा था। इसका हाई दिखा दे तो एक सौ नब्बे, मतलब डबल तो नहीं हुआ बट डबल से मतलब सत्तर परसेंट के आसपास रिटर्न हमको उसमें मिल जाता। ठीक है, तो अभी क्या करना चाहिए, यहाँ से फिर क्या कॉल बाय करना चाहिए फिर पुट बाय करना चाहिए, ये भी देखना ज़रूरी है दोस्तों। तो कॉल और पुट बाय करने से पहले आपको सपोर्ट और रेजिस्टेंस का पता होना चाहिए। आ, उसके लिए ओपन इंटरेस्ट चेक करेंगे तो अब ये सत्रह हज़ार दो सौ पर ही एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस बता रहा है। सत्रह हज़ार सौ को ये ब्रेक कर चुका है और कर देगा इजीली। ठीक है, और हालांकि ये भी एक रेजिस्टेंस है बट अगर इसको ब्रेक कर दिया तो सत्रह दो सौ की तरफ, नहीं तो सत्रह एक सौ पचास की तरफ आज जा सकता है। और वैसे भी टाइम ज़्यादा बचा नहीं है। और नीचे में अगर हम बात करें तो सत्रह हज़ार से नीचे जा पाना इसका थोड़ा सा इम्पॉसिबल लग रहा है। ठीक है, क्योंकि ये हायर हाई बना रहा है। ठीक है, तो अभी मैंने आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बातें यहाँ पर बता दी हैं। अब बात करते हैं कि प्रॉफिट कैसे करना है। तो प्रॉफिट करने के लिए कभी भी डायरेक्ट हाई पे बाय मत करो, जब तक कि जैसे कि अभी हम यहाँ पे बाय करते तो देखो हमको लॉस हो जाता, और एकदम लो पे भी आपको बाय नहीं करना चाहिए। ठीक है, मीडियम में बाय करो। जैसे कि अगर यहाँ आता है तो यहाँ से हम कॉल बाय करेंगे, पुट नहीं करेंगे। हालांकि जा सकता है लेकिन रिस्क तो है ना। अब देखो कॉल बाय करेंगे तो हम ऊपर के लिए बाय करेंगे, पुट बाय करेंगे तो हम नीचे के लिए। हाँ, तो फिर डबल भी बाय कर सकते हो, जैसे कि अभी फिर निफ्टी की एक्सपायरी है आज। ठीक है, इसमें जिसको लगता है कि मार्केट काफ़ी नीचे आएगी तो वो क्या कर सकता है, तो वो क्या कर सकता है, वो ज़्यादा पैसों से पुट को बाय कर सकता है और कम पैसे से कॉल को बाय कर सकता है, क्योंकि आज फिर निफ्टी जो है काफ़ी ज़्यादा बुलिश है। ठीक है, तो ज़रूरी नहीं है कि यहाँ से बहुत ज़्यादा गिर जाए, यहाँ से वो और बढ़ भी सकती है। ठीक है, तो क्या हमको कॉल बाय करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? तो मेरे हिसाब से तो देखो ये एक अच्छा मौका है कॉल बाय करने का। तो क्या मैं करूं या फिर नहीं करूं, ये भी तो देखना पड़ता है। तो मैं यहाँ से एक कॉल बाय करने वाला हूँ। ठीक है, मैं किस में करने वाला हूँ, मैं करने वाला हूँ निफ्टी फिफ्टी में। और क्या मैं उसको परमानेंट आज होल्ड रख सकता हूँ? तो रख सकता हूँ। आज डाउ फ्यूचर्स भी पॉजिटिव है, फेड की मीटिंग भी है और फेड नहीं चाहेगी कि अमेरिका में जो है माहौल ख़राब हो, क्योंकि अगले साल वहाँ के प्रेसिडेंट के जो है चुनाव वगैरह इलेक्शन भी है। तो ऐसे में अगर और बैंक क्रैश कर जाएंगी फेड की वजह से तो दिक्कत हो जाएगी। तो हम फटाफट से एक यहाँ से कॉल बाय कर लेते हैं, एक सौ छियासठ रुपये वाला हम बाय करते हैं, ठीक है। तो फटाक से हम ये वाला बाय कर लेते हैं, एक सौ पैंसठ रुपये पे हमको मिल रहा है। अब इसमें लॉस हो तो हो, क्योंकि आज हम इसको होल्ड ही करने वाले हैं। तो अभी तो देखो एक सौ पैंसठ पे बाय करा, कितने पे बाय करा वो यहाँ से देख सकते हैं, एक सौ पैंसठ रुपये तीस पैसे पे बाय करा है और एक सौ अड़सठ रुपये का वो हो गया है। इतने जल्दी हमको प्रॉफिट हो रहा है, चाहे तो हम प्रॉफिट बुक कर सकते हैं और चाहे तो हम लॉस भी बुक कर सकते हैं। तो क्या प्रॉफिट बुक करना चाहिए या फिर लॉस बुक करना चाहिए, तो दोनों ही कर सकते हो। हालांकि आज मार्केट वैसे मेरे हिसाब से ऊपर जाना चाहिए, बट ये जो प्रॉफिट हो रहा है इसको अपन ले ही लेते हैं, ज़्यादा रिस्क अपन नहीं लेते हैं, ठीक है, क्योंकि अभी मैं जो है ट्रेडिंग नहीं करने वाला हूँ। देखो तो उनतीस सौ उनतीस सौ उनतीस सौ तिरपन का फ़ायदा हो गया, ऑल ओवर तीन हज़ार रुपये आप इसको मान सकते हो, उसमें से सात सौ रुपये चार्जेस के हटा दो तो दो हज़ार रुपये आज हमको प्रॉफिट हुआ। इतने का ही कल हुआ था। जब दोस्तों ऐसा नहीं है कि हमेशा हमको प्रॉफिट ही होता है, जब पैसे जाते हैं तो फिर जाते भी हैं, ठीक है। तो ट्रेडिंग में मैं आपको एक बात बता दूं, अगर आपके पास दस लाख रुपए, दस में से आपने तीन लाख रुपए ट्रेडिंग में यदि लॉस कर लिया है, लेकिन उस तीन लाख रुपए के लॉस से आप वो चीज़ें सीख गए हो जो एक बिगिनर को नहीं पता है, तो ज़्यादातर चांस ये है कि आप वो तीन लाख रुपए का लॉस रिकवर कर लोगे। कुछ समय लगेगा, साल लग सकती है, एक साल लग सकती है या फिर एक हफ्ता भी लग सकता है। मैं कैसे बोल रहा हूँ कि एक हफ्ता लग सकता है, मान लीजिए कि जैसे कि अभी फेड की मीटिंग है, ठीक है, अब फेड की मीटिंग है, एक्सपायरी के दिन उसका रिजल्ट आएगा, चलो एक्सपायरी को हटा दो, तो हो सकता है कि शुक्रवार से लेके अगले गुरुवार तक मार्केट में तीन से चार परसेंट या फिर पाँच परसेंट की बढ़ोतरी आ जाए। अब जिसके पास दस लाख रुपए हैं, जो तीन लाख का लॉस कर चुका है, क्या वो दो लाख रुपए और ट्रेडिंग में नहीं लगा सकता है? लगा सकता है। तो उसने अगर दो लाख रुपए का कॉल होल्ड कर, कॉल को होल्ड करके रख लिया दो सौ तीन सौ पॉइंट दूर का, तो उसके पैसे पाँच गुना बहुत ईजिली हो सकते हैं, तो वो दो लाख के दस लाख हो जाएंगे। तो अब बात करते हैं कि सर हमारे पास तो दो लाख के, हमारे पास तो पचास हज़ार ही नहीं है, ठीक है चलो माना। तो आपका जो भी कैपिटल गया हो उसमें से आप कुछ पैसा लगा के कॉल या पुट को होल्ड, होल्ड कर सकते हो। अब रिस्क तो उसमें भी रहेगा, जीरो तो वो भी हो सकते हैं, बट कवर भी वो फिर ऐसे ही होता है। जो मैं बोल रहा हूँ वही काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात थी, क्योंकि आपने जो पैसा गंवाया हो वो एक से दो दिन में या फिर एक हफ्ते में या फिर एक महीने और एक साल में आ सकता है। लेकिन आप बार बार गलती क्या करते हैं मैं आपको बता देता हूँ। हम गलती कहाँ करते हैं, जैसे कि मान लीजिए आज मैंने ये जो प्रॉफिट बुक करा है, अगर मैं इसको बुक नहीं करता तो क्या होता? होता हो सकता था कि आज मेरा पूरा का पूरा कैपिटल डबल हो जाता, या फिर हो ये भी सकता था, मैं आपको एक बात बता दूं कि मैं यहाँ आता हीरो वन के और यहाँ कर लेता पी वाई पुट वाई, और हीरो वन के मैं जैसे ही यहाँ पी वाई करता, मैं स्टॉप लॉस भी लगाता तो वो भी हिट ही होता, और स्टॉप लॉस नहीं लगाता तो वो पैसा की तो बैंड बच जाती, ठीक है। तो जब कोई एक बड़ा इवेंट आने वाला हो और आपको ऐसा लगता हो कि नहीं नहीं मार्केट यहाँ से नहीं गिरेगा क्योंकि इवेंट इतना बड़ा है, तो ऐसी कंडीशन में कभी भी इवेंट के अपोजिट डायरेक्शन में नहीं जाना चाहिए। अब फेड नेगेटिव नहीं होगा क्योंकि जो अमेरिका है वहाँ के बैंक ही गिर गए हैं, बंद हो गए हैं, कुछ गिर रहे हैं क्रेडिट स्विस, तो वो चाह कर भी मतलब इंटरेस्ट रेट बहुत ज़्यादा हाइक नहीं कर सकता है। या तो वो 25 बेसिस पॉइंट हाइक करेगा या तो फिर वो करेगा ही नहीं। और अब एक्सपायरी के दिन इसका रिजल्ट आएगा तो मैं आपको एक और बात बता दूँ, ठीक है, कि किस प्रकार से आप ट्रेड के सोचते हो वो ही बता रहा हूँ इस वीडियो में, कि मान लो आपके सामने कभी ऐसी सिचुएशन आ जाए तो कैसे सोचना चाहिए वो भी बता रहा हूँ। तो ऐसी कंडीशन में आप जैसे कि आज है क्या है गुरुवार है, तो आज मैं कॉल को होल्ड करके जाने वाला हूँ, ये बात कंफर्म है, चाहे कुछ भी हो। कल इन द मनी का आउट मतलब आईटीएम में बाय करूँगा। उसका रीज़न ये है कि अमेरिका आज थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है जो भी है, लेकिन बुधवार के बाद आएगा गुरुवार, उस दिन एक बड़ा गैप अप की उम्मीद की जा सकती है, ठीक है। तो इसलिए मैं एक कॉल को आज होल्ड पे रखूँगा और जो भी मेरे को प्रॉफिट होगा वो मैं सुबह बुक कर लूँगा। उसके बाद अगर मेरे को अच्छा प्रॉफिट हो जाएगा तो दिन में ट्रेड नहीं करूँगा, और यदि लो नीचे खुल जाता है मार्केट तो वो रिकवर कर लेगा, तो मैं ऑल ओवर सेफ ही रह, रहूँगा क्योंकि मार्केट में कोई नेगेटिविटी है नहीं। तो इस प्रकार की सिचुएशन को आप ऐसे हैंडल कर सकते हैं। अब लाइव मार्केट में ट्रेड करने के लिए आपको सपोर्ट रेजिस्टेंस मैंने आपको बता दिया है कि किस प्रकार से देखा जाता है। देखो मैं आपको एक बार और बता देता हूँ। नीचे सपोर्ट की अगर हम बात करें तो तगड़ा सपोर्ट है अड़तीस हज़ार छः सौ, और ऊपर में अगर रेजिस्टेंस की बात करें तो फिर उनचालीस हज़ार, मतलब सीधा आप चालीस हज़ार ही मान लीजिए, क्योंकि इसमें अगर आप देखो कि ओ आई में तो फिर वो चालीस हज़ार ही एक हाईएस्ट जो है ओपन इंटरेस्ट वहीं पे और सपोर्ट उनचालीस पाँच सौ पे है, तो ये चालीस हज़ार को भी ब्रेक कर देगा ईजिली, ठीक है। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को आप लाइक कर सकते हैं और चैनल को आप चाहें तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में।